मेरे लिए उसका साथ सबसे प्यारा था दोस्ती रहता हूँ ना मेरा क्या जा रहा था अपने अर्मानों को दिल में दबा लिया और वो प्यारवाला दिया उससे छुपा लिया इस तरह हाफिली बीद गए और मेरे वन सैड़ेड लव को चार महीं में अब एक दिन वो ट्यूशन नहीं आई और मुझसे भी तो नहीं हुई पढ़ाई मन बेचैन और दिल उदास था और एक अजीब सा ही सवाल था वो ठीक तो है खुद से ही सवाल जवाब कर रहा था पर ये सवाल तो मुझे भी परिशान कर रहा था नेक्स्ट डे ट्यूशन पहुंचते ही वो नजर आई और देख उसे मेरी जान में जान आई बैठी थी वो अपनी जगा और मैं अपनी जगे बैठ गया उसने बोला हाए और मैंने एक सवाल किया कहां थे खालाब और वो बोली क्यों क्या हुआ मुझे मिस किया क्यों ऐसे ही नहीं पूछ सकता हां बिल्कुर पूछ सकते हो लेकिन मैंने तो किया ये सुनकर मैं शर्माने लगा और उससे नजरे बचाने लगा वो बोली कि हाँ फैंबली संग इंडिया गेट गई थी और वहीं लेट हो गई थी तो कल का मुझे समझा देना और अपना रेजिस्टर मुझे दिखा देना सो मैंने उसे छोटा हुआ बता दिया और घर के लिए उसे अपना रेजिस्टर दिखा दिया नेक्स डिडे वो मेरे से पहले आ चुकी थी और वो अपने नोट्स बना चुकी थी शायद कोई बात उसे याद आ रही थी क्योंकि वो मन ही मन मुश्कुरा रही थी मैंने बोला क्या बात बहुत हसी आ रही है कोई तो बात है जो चुपाई जा रही है तुम्हारी तरह कुछ चुपाती नहीं हूँ करते हो शायरी और बताते भी नहीं हो किसे शब्दों में कैद करते हो कौन है वो जिसे यादों में मिलते हो शैरी में जिसे अपना बना लिया है, चुपाया है उससे या बता दिया है अब मैं खामोश और सोचने लगा, दिल को अपने टटोलने लगा चुपा लूँ या बता दूँ, आज प्यार अपना जता दूँ फिर तूटने के डर ने घेर लिया, और फिर मैंने नजरों को फेर लिया अरे कहां इतना अच्छा हो लिख पाता, और इसके बारे में क्या बताता सुन जिसे उसके चहरे पर एक हामोशी आ गई, और उसके चहरे पर एक मायूसी च्छा गई दो तीन दिन बात फिर हसने मुस्कुलाने लगी थी, अब पहले से चायद ज्यादा करीब आने लगी थी या शायरी सुनो शायरी सुनो ये वोल कर ज्यादा सताने लगी थी पर मैं भी तो शायरी उसके लिए लिखता था अपने शब्दों से उसके रूप को रज़ता था कुछ दिनों मैं नया साल आने वाला था और मैं उसे दिल की बात बताने वाला था हाँ उससे दिल की बात कह दूँगा फिर अपने दिल को हलका कर लूँगा बता दूँगा उसे जो मेरे जजबात है पकड़ले हाथ या छोड़ते अब ये उसके हाथ है फिर मैंने ट्यूशनल गोला की एक बात है चलोना बाहर चलते है और किसी खासी जगह मिलते है न्यू येर की पार्टी मनाएंगे और कुछ पल साथ ही बिताएंगे वह बोली क्या बात बहुत रोमेंटिक लग रहे हो और बाहर क्यों मिल रहे हो ऐसा कुछ नहीं है आपको नहीं पसंतों रहने देते हैं वह बोली अरे नहीं चलते है फाइनली वह दिन आया जिस दिन मुझे जाना था अपनी किस्मत और प्यार दोनों को आज माना था मैं डिसाइड की जगहे पे टाइम से पहले ही पहुँच गया दिल में खुशी और डर दोनों एक साथ था बहुत ही अजीब सा हाल था सच कहूं तो मैं बहुत डर रहा था बस एक दिखावती हसी हस रहा था तब ही वो आती हुई नजर आई और मानो मेरी सांस रुक गई खुले बाल और लाल रंग क्या खिल रहा था मानो भगवान उसकी खूबसूरती लिख रहा था वो आई और बोली हाई अब बहुत प्यारी लग रही हो उसने बोला थैंक्स और अब क्या करना है फिर मैंने उसे चियर पे बैठा दिया उसकी फेवरेट चॉकलेट और एक टेड़ी दिया और फिर खामोश हो गया बाते तो बहुत थी लेकिन पता ही नहीं कि शुरुआत कहां से करूँ उसने फिर बोला बवन अब आगे गया मेरी अभी भी खामोश नजरे उसके चेहरे को देख रही थी और वो मेरे फिर हिम्मत करते हुए मैंने उसके हाथों को पकड़ा और उसकी आँखों में आँखे डालते हुए बोला दुनिया से उसे छुपाना चाहता हुँ संग उसके चलना चाहता हुँ जो मेरी गलतियों पे मुझे डांट दे लेकिन हमेशा मेरा साथ दे जो हर सफर में मेरी राही है वो मेरा प्यार माही है सुनकर ये वो शर्मा रही थी अब तो और भी हसी नजर आ रही थी अब कुछ तो बोलो बोलने की बारी मेरी थी वो मेरी तरफ देखती रही और बोली टाइम हो गया अब मैं जाती हूँ और इसके बारे में कल बताती हूँ अब वो उठकर जा रही थी और मेरी आखों में देख मुस्कुरा रही थी मैंने भी तो दिल की बातों को उससे बोल दिया और उसका जवाब समय पे छोड़ दिया अब मुझे कल का इंतिजार था क्योंकि कल में ही तो जवाब था क्या मेरी प्रेम कहानी आगे बढ़ पाएगी या बस एक तरफा रह जाएगी हाँ किया तो पालूंगा सब कुछ अगर ना तो दोस्ती तो ना खतम हो जाएगी उसका ना मुझे डरा रहा था लेकिन हाँ सोच भी तो शर्मा रहा था अगले दिन जब मैं ट्यूशन पहुँचा तो वो बैठ कर सवाल कर रही थी और बाकी बच्चों संग हसी मजा कर रही थी मैं भी अपनी सीट पर बैठ सवालों को करने लगा और भी मन से पढ़ने लगा सर आये और पढ़ाने लगे पर पढ़ने का मन कहां कर रहा था आज मन भी तो कहीं और लग रहा था जो बेचैन कर रहा था वो एक ही तो सावाल था और मुझे बस छुट्टी का इंतजार था क्योंकि मुझे एक प्यारी सी लड़की से जो प्यार था छुट्टी हुई और अब सब घर जाने लगे मैं उसके पास बहुचा और बोला क्या कुछ कर्दम साथ चल सकते है उसने भी हस कर बोला हम आपको मना कैसे कर सकते है फिर मैं बोला अरे सुनो ना मैंने कुछ पूछा था आप से थोड़ी देर की खामोशी के बाद वो बोली अपनी हर बात मुझे बताओगे और मुझे ऐसे ही चाहोगे हर कतों से मुझे जज्मत करना और हमेशा मुझे समझना थोड़ा गुस्सा करूँ तो सह लेना और जो बुरा लगे वो कह देना ये कहते हुए उसने मुझे गले लगाया फिर हमने कद्मों को घर की तरफ बढ़ाया प्रफ बढ़ाया